Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करेंगे हमारी pregnancy हेल्दी रहे। healthy pregnancy का क्या मतलब है? कोई सिम्टम नहीं होना? जी ऐसा नहीं है। नौ महीने के दौरान बॉडी में सिम्टम्स तो आएंगे, pregnancy के जो सिम्टम हैं वो तो रहेंगे, लेकिन healthy pregnancy का मतलब है कि माँ जो रहती है उसकी बॉडी में एक्स्ट्रा कोई सिम्टम ना आए, pregnancy हाई रिस्क ना हो जाए, उसको डायबिटीज़, बीपी, उसका शुगर कंट्रोल में रहे, बीपी उसका कंट्रोल में रहे, उसका वजन अच्छा रहे, ना बहुत ज़्यादा बढ़े ना बहुत ज़्यादा कम हो, उसको ज़्यादा सूजन की दिक्कत ना आए, उसको डिप्रेशन ना आए, उसका खुराक अच्छे से चलता रहे, उसको नींद अच्छे से आए, ये सब रहता है, उसको हम वाइफ यानी कि माँ की healthy pregnancy बोलते हैं। और बच्चा, बच्चा हेल्दी यानी कि क्या, उसके आसपास का तरल पानी अच्छा होना चाहिए, उसका जो मंथली ग्रोथ होना चाहिए वो प्रॉपर तरीके से होता रहना चाहिए, उसका वजन अच्छे से बढ़ना चाहिए, उसके अंदर और कोई बॉडीली कॉम्प्लिकेशंस ना आए। तो यहाँ पर हम आज डिस्कस करेंगे कि आपकी pregnancy नौ महीने तक हेल्दी रहे, माँ को और बच्चे को कोई एक्स्ट्रा सिम्टम ना आए, हाई रिस्क pregnancy में कन्वर्ट ना हो जाए pregnancy, टाइम पे डिलीवरी हो, जल्दी से डिलीवरी ना हो जाए, या ऐसा कोई रिस्क ना आ जाए जिससे जल्दी डिलीवरी करनी पड़े। तो ये सब आज हम डिस्कस करेंगे। उसमें से कुछ पॉइंट ऐसे जो आपने कभी ध्यान में भी नहीं लिए होंगे, तो उस लेवल पे काम करेंगे तो वहाँ पर हमारी pregnancy हेल्दी रहेगी। सबसे पहली tips जो रहती है और बहुत ही मामूली है लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अपनी मेडिसिन टाइम पे लेना। स्पेशली पहले तीन महीने में कंसल्ट नहीं करते, कभी-कभी कंसल्ट करते हैं तो हम अपनी दवाई टाइम से नहीं लेते हैं। कभी-कभी लोग ये सोचते हैं कि मैं डाइट में से सब ले रही हूँ तो मैं फोलिक एसिड ना लेके डाइट में से फोलिक एसिड ले रही हूँ, आयरन ना लेके मैं डाइट में से आयरन ज़्यादा ले रही हूँ, या दो बार डोज दिया हो तो एक बार ले लेते, एक बार का मैं खाने में ऐसे कर लूँगी। कभी इधर उधर गए, स्किप हो गए, सुबह की दोपहर में ले ली, दोपहर की रात में ले ली, प्रोटीन पाउडर दिया हो नहीं लेते, मैं प्रोटीन का फूड ले रही। तो इस तरह से जो जो विटामिन सप्लीमेंट जिस टाइम पे जैसे जैसे बोला है वैसे लेना ज़रूरी होता है, दोनों के लिए, माँ के लिए और बच्चे लिए, बच्चे के लिए। तो पहला काम, अपने जो जो विटामिन्स, मिनरल्स या फिर आपको जो भी सप्लीमेंट दिए हैं टाइम से लेना ज़रूरी है। दूसरा, मेडिकेशंस जो चलती रहती है, यदि आपको थायराइड है तो थायराइड की दवाई चेंज होगी, यदि आपको पहले से शुगर है तो वो दवाई चेंज होगी, यदि साइकिक कोई ड्रग चल रही है तो वो दवाई चेंज होगी। तो pregnancy पहले की जो मेडिसिन चल रही है उसका डिस्कशन pregnancy रुकने के बाद अपने गायनिक के साथ करें, उसको कंटिन्यू करें और pregnancy की सब वहाँ पे डिटेल अपने फिजिशियन को दो, जिससे वहाँ पर उसका वहाँ जो फॉलोअप दोनों का होना चाहिए, मेडिसिन का डोज जो होना चाहिए वो सेट होता रहे। तो मेडिसिन टाइम पे लेनी है। दूसरा रहता है एक्सरसाइज। अब एक्सरसाइज में ज़्यादातर लोग हम वहाँ पे मिसगाइड होते हैं।
कभी कभी ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं, कभी कभी बिल्कुल नहीं करते। pregnancy है, एक्सरसाइज करेंगे बच्चे को दिक्कत आएगी, तो वहाँ पे नॉर्मल एक्सरसाइज, यदि healthy pregnancy है तो नॉर्मल एक्सरसाइज वॉकिंग आपको करनी रहेगी, जिससे आपका वेट भी मेंटेन रहे और बच्चे की हेल्थ भी अच्छी रहे, आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहे और वहाँ पे एडिमा वगैरह ना आए। तो हेल्दी एक्सरसाइज पूरे नौ महीने के दौरान आपको करनी है। तीसरी एक मेन चीज़ ध्यान में रखनी है, pregnancy के जो डेंजर साइंस होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। कभी-कभी हम लेडीज़ का ये रहता है कि जब तक एक्सट्रीम में ना जाए तब तक अपनी बॉडी के सिम्टम के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। ये तो नॉर्मल है, pregnancy में होता रहता है, यदि थकान लगती है, यदि चक्कर आते हैं, भूख नहीं लगती है, तो कुछ ऐसे सिम्टम रहते हैं जो ऐसा बोला जाता है pregnancy में कॉमन है, लेकिन वो एक्चुअली अंदर के डेंजर साइन की निशानी रहती है। तो वहाँ पर आपको मेरे चैनल पे video अवेलेबल है कि pregnancy के दौरान कौन-कौन से सिम्टम बॉडी में दिखाई देते हैं, तो वो डेंजर साइन है। तो वो अपने आपको एजुकेट करो कि कौन सा सिम्टम नॉर्मल है, नेचुरल है, pregnancy के दौरान कौन से सिम्टम आए तो उसके ऊपर काम करना ज़रूरी है। उतना नॉलेज आपको होना चाहिए ताकि जो नॉर्मल सिम्टम है उसके ऊपर ज़्यादा पैनिक ना करके उसके ऊपर काम करो। कभी-कभी सिम्टम नॉर्मल होते हैं, आप पैनिक हो जाते हैं, कभी-कभी वहाँ पे जो पैनिक होने लायक सिम्टम उसके ऊपर नॉर्मल हो जाते हैं। तो अपने आप को एजुकेट करो। मेरे चैनल पे हर एक video है, week by week guidance, month by month guidance, उसमें मैं बताती हूँ क्या नॉर्मल है, क्या एबनॉर्मल है, कैसा बच्चे का विकास होना चाहिए, कैसे सिम्टम आपके साथ होना चाहिए। तो अपने आप को पहले तो एजुकेट करो और उसके ऊपर काम करो। अपने काम करने का तरीका बदलो। जैसे आप pregnancy के पहले काम करते थे वैसे अभी नहीं कर सकते। अपना पोस्चर वहाँ पे आप ऑब्जर्व करो। ऐसे अचानक बैठ के अचानक खड़े हो गए, ऐसा नहीं करना है। जो पहले टेबल पे चढ़ के ये सफाई कर रहे थे, इतना भारी सामान उठा रहे थे, एक साथ घर का काम कर रहे थे, ऐसा नहीं करना है। यदि प्रॉपर बेड रेस्ट ना बोला हो तो बेड रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं, घर का सब काम आप कर सकते हैं, झाड़ू पोछा कपड़ा रसोई सब कर सकते हैं, लेकिन उसका एक तरीका रहता है। थोड़ा करो, दस पंद्रह मिनट का काम दस पंद्रह मिनट आराम करो, फिर काम करो, फिर आराम करो। काफ़ी लोग के बीच रहते एक साथ सब ख़त्म कर दूँ फिर एक साथ आराम करूँगी, ऐसा नहीं करना है। कहीं चढ़ना नहीं है, कुछ सफाई करनी है तो किसी की हेल्प ले लो, कहीं से कुछ उतारना है, कहीं कुछ रखना है तो किसी की हेल्प ले लो। तो वहाँ पे काम करने का तरीका बदलो और ना बोलना सीखो। जो काम नहीं हो रहा है, थकान लग रही है तो ना बोलो, मुझसे नहीं हो पाएगा। दूसरा, ज़्यादा आपको बेड रेस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं, तो pregnancy है अब तो उसका फ़ायदा उठाया जाए, ज़्यादा बेड रेस्ट नहीं करना, नॉर्मल काम करते रहना है, जॉब छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे लोग जॉब बंद कर देते हैं, तो आप पूरे नौ महीने दौरान जॉब कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। यदि आपकी वहाँ पे healthy pregnancy है तो जॉब छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने बताया वैसे रेस्ट कर करके ध्यान रख के थोड़ा बदलाव करके काम करना है। डाइट अपना सुधारो। pregnancy है तो जंक फूड टोटल बंद करो, कभी बाहर का नहीं खा सकते ऐसा नहीं, कभी कभार खा सकते हैं। और वहाँ पे बिल्कुल ये बंद कर दो या सिर्फ यही खाना है, ऐसा कुछ फिक्स नहीं। नौ महीना है, आप एक ही खाना खाएंगे बोर हो जाएंगे, एक महीना करेंगे, दूसरे महीने सब छोड़ छाड़ के ख़राब आदत में फिर से लग जाएंगे। तो नॉर्मल खाओ। प्रोटीन अच्छा रखना है तो सुबह में आप वहाँ पे ब्रेकफास्ट के बहुत सारे ऑप्शन है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो प्रोटीन अच्छा रखो, मॉर्निंग में आप प्रोटीन रिच ब्रेकफास्ट कीजिए। एक सीजनल फ्रूट खाना है दिन में एक बार, एक मुट्ठी भर ड्राई फ्रूट खाना है। बाकी जो जो आपका दोपहर का लंच होता है उसमें भी वन थर्ड प्रोटीन होना चाहिए, वेजिटेबल्स होना चाहिए, दही होना चाहिए, सब्जी होनी चाहिए। इस तरह से अपना जो फूड है वो डिज़ाइन करो। और वहाँ पर ऐसा नहीं है कि अभी जितना अच्छा लगे, स्पेशली पहले तीन महीने में जो अच्छा लगे, जितना अच्छा लगे वो खाओ। pregnancy है तो ये खाना ही है, कैसे भी करके खाओ, या बिल्कुल नहीं खा सकते ऐसा कुछ नहीं है, मॉडरेट अमाउंट में सब आप खा सकते हैं। मेन गायनिक विजिट आप टाइम से करते रहिए, वहाँ पे जो जो आपको बोला जाए, जैसे जैसे बोला जाए वैसे फॉलो करते रहिए। जिस टाइम पे जो ब्लड टेस्ट, जो अल्ट्रासाउंड, जो वैक्सीन, मेडिसिन, जिस जिस टाइम पे जो जो बोला गया वो सब फॉलो करना है। बस इतनी बात है, कुछ ज़्यादा नहीं। pregnancy कोई डिजीज़ नहीं है, तो अपने आप को वहाँ पे एजुकेट करो और अपनी बॉडी पे काम करो, अपने बच्चे पे काम करो, तो बच्चे का विकास अच्छा होता रहेगा, उसका वजन अच्छे से बढ़ेगा, उसकी हेयर, स्किन, आईक्यू सब अच्छा रहेगा, आपकी बॉडी भी हेल्दी रहेगी। और रही बात नॉर्मल डिलीवरी की, तो उसके लिए मेरे चैनल पे वीडियोस है, कुछ डाइट में चेंजेस है, होम्योपैथिक मेडिसिन आप आठवें महीने पे ले सकते हैं, तो डिलीवरी भी नॉर्मल हो सकती है। तो इसमें से कुछ कंफ्यूजन है, कुछ क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.